तो भाई और बहनों, आपका स्वागत है आपके चैनल learn to turn में। दोस्तों, हम इस वीडियो में छोटे से लेकिन एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, जो कि ये सवाल हर किसी कार लवर और बाइक लवर के मन में रहता ही होगा। जो सवाल ये है कि हमारे बाइक के जो disc brake होते हैं उस पर होल्स क्यों होते हैं और जो हमारी कार के disc brake होते हैं उस पर होल्स क्यों नहीं होते। इन्हीं दो टॉपिक के ऊपर हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जो ब्रेक टाइप होते हैं, डिस्क टाइप होते हैं, वो कुछ इस प्रकार होते हैं। कुछ ड्रिल्ड डिस्क होते हैं, कुछ स्लॉटेड डिस्क होते हैं और कुछ वेंटिलेटेड डिस्क होते हैं। और दोस्तों, जो बाइक में डिस्क इस्तेमाल की जाती है वो ड्रिल्ड डिस्क इस्तेमाल की जाती है, यानी कि उस डिस्क में होल होते हैं। उस डिस्क का इस्तेमाल बाइक में किया जाता है। तो दोस्तों, ये होल्स क्यों होते हैं, उसमें से कुछ रीज़न मैं आपको बताता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पहला रीज़न है हीट को रिड्यूस करने के लिए। ब्रेकिंग के वक्त जो हीट प्रोड्यूस होती है उसे डिक्रीज करने में, उसे रिड्यूस करने में ये होल्स जो है वो मदद करते हैं। इस होल्स की वजह से डिस्क का टेम्परेचर रिड्यूस होता है। और दोस्तों, दूसरा रीज़न है कि डिस्क जो है वो वेट ना रह पाए। जैसे कि आपने देखा होगा कि हमारे बाइक की जो डिस्क होती है वो पूरी तरीके से ओपन होती है, उस पर कहीं से भी पानी आ सकता है या फिर डस्ट आराम से चिपक सकती है। लेकिन इस होल की वजह से पानी और जो डस्ट होती है वो ज़्यादा देर डिस्क पर रुकती नहीं है। और दोस्तों, तीसरा रीज़न है कि डिस्क प्लेट का वेट जो है वो कम करने के लिए इस होल की वजह से उतना वेट डिस्क का कम होता है। तो दोस्तों, इन कुछ रीज़न की वजह से जो है वो बाइक में होल वाले, ड्रिल वाले डिस्क का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि क्या कार में अगर होल वाले disc brake नहीं रहते हैं तो क्या कार के डिस्क को ठंडा रहने की, माने कि हीट रिड्यूस करने की ज़रूरत नहीं होती है? दोस्तों, कार के ब्रेक जो है वो बाइक के ब्रेक से डबल हीट जनरेट करते हैं, फिर भी कार में जो है वो ड्रिल्ड ब्रेक का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। उसमें कार में जो है वो वेंटिलेटेड डिस्क का इस्तेमाल किया जाता है। जो वेंटिलेटेड डिस्क होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत और काफ़ी ज़्यादा हेवी होते हैं। यहाँ पर इस disc brake का हेवीनेस मैटर नहीं करता है कि कार में वेट से ज़्यादा मैटर होता है कि उस disc brake की स्ट्रेंथ कितनी है, जो कि आप अपने ऊपर पूरे गाड़ी का लोड ले सके। दोस्तों, अगर हम बात करें कूलिंग मैकेनिज्म की, तो जो ड्रिल्ड डिस्क होती है उससे कई गुना ज़्यादा बेहतर कूलिंग जो है वो वेंटिलेटेड डिस्क में होती है। कुछ इस प्रकार के वो डिस्क रहते हैं और इस होल के माध्यम से बहुत अच्छी तरीके से उसमें वेंटिलेशन जो है वो होता रहता है। इसकी वजह से हमारे कार के डिस्क में जो है वो होल नहीं होते हैं। और जैसे कि मैंने आपको तीन रीज़न बताए कि इन रीज़न के वजह से हमारे बाइक के डिस्क में जो है वो होल्स होते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर हम बात करें हाई एंड कार की, माने कि स्पोर्ट कार की, तो उनमें वेंटिलेटेड डिस्क पर क्रॉस ड्रिल्ड होल्स रहते हैं, जिन्हें कि ज़्यादा जल्दी कूलिंग मिल पाए इसके लिए। लेकिन दोस्तों अगर उन पर होल्स रहे और वो अच्छी तरीके से बनाए ना हो तो हीट ज़्यादा जनरेट होने की वजह से उनमें क्रैक्स आना चालू हो जाते हैं। आशा करता हूँ कि मेरे इस वीडियो से जो है वो आपको मदद हो गई होगी, आपको थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोज़ के साथ जो है वो आते रहता हूँ। अगर आपने मेरे पुराने वीडियोज़ नहीं देखे तो ऊपर आए बटन में जाकर आप उन वीडियोज़ को देख सकते हो।